महाभारत कथा का ये पात्र दे विशाल है, धरणीधर सा है बलि और काल का भी काल है। पात्र भक्ति का अनुपम पार्श्व सारंग गदाधर महाबली उद्विष्ट कुंती का ये लाल है। महाबली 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 भी महाबली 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 भी महाबली।
मैं द्वापर युग हूँ, सर्व युगों में सर्वश्रेष्ठ युग। केवल मुझे ही सौभाग्य प्राप्त हुआ है कि सर्वकला संपन्न आदि नारायण भगवान श्री कृष्ण ने अवतार लेकर मेरा मान बढ़ाया है। वैसे तो मैंने अनेकों अजेय योद्धाओं को देखा है, परंतु समय की गति रुकती नहीं और धीरे धीरे सभी काल के गर्त में प्रवेश कर जाते हैं। अनेकों वीर पुरुष, महापुरुष, तपस्वी और देव पुरुषों का मैं साक्षी रहा हूँ, जिनकी कथाएं अविस्मरणीय हैं। परंतु आज मैं आपको कलयुग के प्रारंभ में नैमिषारण्य की पवित्र भूमि पर विराजित ऋषियों द्वारा मेरे प्रिय चरित्र की एक अद्भुत कथा की ओर लिए चलता हूँ।
रसिक शिष्यगण, मैं सूत वंशज लोमहर्षण पुत्र उग्र श्रवा नैमिषारण्य की इस पावन भूमि पर आपको नमन करता हूं और परमात्मा से आपके लिए भक्ति कामना करता हूं। प्रिय शिष्यगणों, आप पौराणिक रसपान कर चुके हो, अतः परमेश्वर, सर्वेश्वर और आदि भगवान श्री कृष्ण को सादर नमन करें। ओम भगवते वासुदेवाय नमः।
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 आज मैं आप लोगों को महाभारत के एक ऐसे चरित्र की कथा सुनाता हूं जो अनेकों महान चरित्रों के बीच दबकर रह गया, जो अद्भुत है, अद्वितीय है, परम तेजस्वी है, परंतु संपूर्ण महाभारत में उस चरित्र पर प्रकाश डालना संभव नहीं था। अतः आज हम उस चरित्र के बारे में सविस्तार जानेंगे।
ये चरित्र कौन है गुरुदेव?
ये महान योद्धा, परम तेजस्वी, दुर्दय मित्र, योग्य पति, आज्ञाकारी पुत्र और परम स्नेही भ्राता Mahabali Bheem है, जो भीष्म, कर्ण व अर्जुन के होते हुए भी अमोघ था। ये कथा उस समय की है जब महाराजा पांडु को महर्षि किंदम ने श्राप दिया था और वो अपनी पत्नी कुंती और माद्री के साथ वन गए। वन में सुकोमल राजदुहिताओं की वो दशा अविस्मरणीय।
मुझको छोड़ चला है यूं, मुख मुझसे मोड़ चला है क्यों? ये यौवन मधुबन का विलास उजड़ा सोना सा दिख उदास, कोमल तन उस पर राह कठिन, अबला नारी आहत जीवन। कैसी नियति की नियति है, कैसी नियति की नियति है, ये कुसुम कंठ का आलिंगन।
दीदी, आ, आ,
अरे संभालिए इन्हें,
दीदी, आ,
संभाल के
आ, आ, दीदी, आ, आ,
बैठो यहाँ पर, जल लेकर आइए।
जल लेकर आइए।
हाँ। हमने आप लोगों को बहुत मना किया, परंतु आप दोनों ने हमारी बातों को कोई महत्व नहीं दिया। इस जंगल के कठिनता भरे जीवन में मेरे साथ कैसे जी पाओगे आप दोनों? मैं न तो अपने आप को क्षमा कर पाऊंगा और न ही आप दोनों की देखरेख कर पाऊंगा। मेरे कारण आपको भी विपत्तियां झेलनी पड़ रही हैं।
क्षमा करें महाराज, हम यहाँ भोग विलास में लिप्त होने नहीं आए हैं, अपितु आपकी सेवा करने आए हैं। चाहे हम राजमहल में सुखपूर्वक जीवन व्यतीत करते थे, परंतु अब हम केवल वनवासी हैं। महाराज, और आपसे निवेदन है कि आप हम दोनों की चिंता ना करें और आप अपनी
तपस्या में मन लगाए।
आप लोगों से जीत पाना बहुत ही कठिन है। हम लोग गंधमादन पार कर सप्तशृंग पर्वतमाला तक आ गए हैं। वो देखो, वहां एक कुटिया दिखाई दे रही है।
एक कुटी देख कर श्वास जगी, निर्जन वन में एक आस लगी, कैसी नियति की नियति है, कैसी नियति की नियति है, सागर लहरों सा है जीवन।
चलो चलें।
मुझको छोड़ चला है।
आइए। इस कुटिया को देखकर ऐसा लगता है कि मानो यहाँ कोई ऋषि मुनि रहते हों। बड़ा ही सुंदर और पवित्र स्थान है।
इस नीरे वन में विश्राम करने का ये अच्छा स्थान है।
अरे माद्री, आप ये क्या कर रही हैं? आप ये सब कार्य ना करें।
दीदी मैं कर लूंगी,
हम कह रहे हैं ना, आप नहीं करेंगे। बाहर जाइए और महाराज का ख्याल रखिए।
लेकिन दीदी।
हम कह रहे हैं ना, हमारी बात सुनो।
ठीक है दीदी।
हम यहाँ विश्राम करने की व्यवस्था करते हैं। छोड़िए।
जी।
आपसे इस तरह।
देखो माद्री, कुंती अब तुमसे कितना प्रेम करती है। मुझे आज भी उन दिनों का स्मरण है जब मैं तुमसे विवाह करके आया था। सभी को बहुत आश्चर्य हुआ था, परंतु कुंती बहुत आहत हुई थी। वो रोने लगी, मानो मुझसे प्रश्न कर रही हो कि मेरे रहते आपने ये दूसरा विवाह क्यों किया।
तो क्या आपने कुंती दीदी से पूछा नहीं था? वो तो बहुत शोकमग्न हुई होंगी।
उसके व्यवहार से मुझे भान हो गया था कि कुंती बहुत कुपित थी। मैंने उसे विश्वास दिलाने का प्रयत्न किया कि जो प्रेम मैं उससे करता हूं उसमें कदाचित लेश मात्र भी परिवर्तन नहीं होगा, परंतु वो मानने को तैयार ही नहीं हो रही थी। वो बहुत व्याकुल थी। उस समय मेरा उसके साथ वार्तालाप करना उचित न था, अतः मैं उसके कक्ष से बाहर आ गया।
तो क्या आपने उन्हें आहत ही रहने दिया? महाराज, ये व्यवहार उचित नहीं जान पड़ता।
माद्री, मैं आपकी व्यवहार कुशलता से भली भांति परिचित था। मुझे पूर्ण विश्वास था कि आप कुंती के साथ मित्रतावत और प्रेमानुकूल व्यवहार करेंगी, और आपने वैसा ही किया। अब देखिए, कुंती आपसे एक बहन के समान प्रेम करने लगी है।
सत्य कहा महाराज, कुंती दीदी सच में एक देवी है। महाराज, मैं बहुत प्रसन्न हूँ आप जैसे पति और कुंती जैसी दीदी पाके।
महाराज, हमने विश्राम की व्यवस्था कर दी है। आप और माद्री अंदर आके विश्राम कर सकते हैं।
कुंती, आप अभी तक सोई नहीं?
महाराज, वो हमें निद्रा नहीं आ रही थी, परंतु आप सो जाइए, हम ठीक हैं।
आप हमें ऐसे परेशान करेंगी। आपको क्या लगता है आपसे इस तरह सेवा करवा कर हम निश्चिंत होकर सो पाएंगे? कदापि नहीं। ये वनवास मेरा है, ये तपस्या भी मेरी है, ये श्राप भी मुझे ही मिला है। आप दोनों ये समझना क्यों नहीं चाहती? आप दोनों अपना ध्यान रखें, मेरे लिए यही आपकी सेवा है।
महाराज, हम आपसे पहले भी कह चुके हैं कि हम वन में परवश नहीं आए हैं, अपनी इच्छा से आपकी सेवा करने आए हैं। और हाँ महाराज, आपको कोई अधिकार नहीं है कि आप हमें अपनी सेवा से वंचित रखें। हर पतिव्रता स्त्री का धर्म होता है अपने पति की तन मन से सेवा करना। महाराज, आज आप हमें एक वचन दीजिए, सेवा के विषय में कभी हमें रोकेंगे नहीं।
कैसे दे दूं ये वचन आपको?
दीदी सत्य कह रही हैं, हम अपनी इच्छा से आपकी सेवा करने आए हैं और आज आपको ये वचन देना ही होगा महाराज।
आप कहती हैं तो मैं मना नहीं करूंगा, परंतु आप लोगों को अपना ध्यान रखना होगा।
आपकी जो आज्ञा, आप जैसा कहेंगे वैसा ही होगा। महाराज, आपको स्मरण है, एक बार आपने बताया था जब प्रभु श्री राम और मां जानकी जब एक साथ वन में रहते थे, और एक बार प्रभु श्री राम भोजन कर रहे थे और जानकी मां उन्हें भोजन परोस रही थी। तब प्रभु श्री राम अचानक से हंसने लगे और मां जानकी उन्हें हंसने का कारण पूछती है। स्मरण है महाराज?
हाँ, हमें स्मरण है।
महाराज, वो वार्तालाप अधूरा रह गया था, पितामह कक्ष में आ गए थे। महाराज, आपसे नम्र निवेदन है, क्या वो प्रभु श्री राम और जानकी माँ का वार्तालाप आप पूर्ण कर सकते हैं?
हाँ महाराज, वो वार्तालाप अपने श्रीमुख से पुनः सुना दीजिए।
आपकी इच्छा है तो सुनो। जब प्रभु श्री राम हंसने लगे तो माता जानकी ने कहा, आप क्यों हंस रहे हैं प्रभु? प्रभु ने मुस्कुराकर कहा, कुछ नहीं। माता ने कहा, भद्र पुरुष यूं ही नहीं हंसा करते, आप अपने हंसने का कारण बताइए। तब प्रभु श्री राम ने एक मोटे से चींटे की ओर संकेत किया और कहा, ये जो चींटा देख रही हैं आप, इसे देखकर हंसी आ गई। माता बोली, प्रभु हम प्रतिदिन चींटे देखती हैं, हमें तो कभी हंसी नहीं आती। तो प्रभु ने कहा, ये कोई साधारण चींटा नहीं है, ये कई बार घनघोर तपस्या कर चुका है और कई बार इंद्र की उपाधि प्राप्त कर चुका है। और आज देखो, एक छोटे से अन्न कण के लिए कैसे मारा मारा फिर रहा। माता ने आश्चर्यचकित होकर कहा, प्रभु आपकी लीला कितनी दुष्कर है, क्यों मनुष्य को इन बंधनों में बंधना पड़ता है?
तब प्रभु ने क्या कहा?
प्रभु ने कहा, जो हमसे विमुख होता है वो ही इस सांसारिक माया में फंसता है, और जो मेरे सम्मुख रहता है वो इस संसार के माया के बंधन से मुक्त रहता है। उसको पार लगाने का उत्तरदायित्व हमारा है।
महाराज, आनंद आ गया। प्रभु श्री राम हम सब पर भी कृपा करें और हम भी उनके सम्मुख हो जाएं।
हम धन्य हैं जो हमें आप जैसी पत्नियां मिली हैं। आप दोनों के विचार और व्यवहार से हम अति प्रसन्न हैं, परंतु हमें यदा कदा बहुत दुख भी होता है। मैंने आपको कोई सुख नहीं दिया और जब सुख देने का समय आया तो आप लोगों को वन में ले आए।
नहीं महाराज, आप हमें लेकर नहीं आए हैं, हम अपनी स्वेच्छा से इस वन में आए हैं और आपके साथ इस वन में जीवन बिताना हमारा सौभाग्य है।
अब रात बहुत हो चुकी है, आप दोनों विश्राम करें।
आप भी सो जाइए महाराज। शुभ रात्रि।
वन का जीवन इतना सुगम नहीं है, हमें भविष्य में न जाने कैसी कैसी विपत्तियों का सामना करना होगा।
इस वन के जीवन में दिन प्रतिदिन नई नई चुनौतियां होंगी। ये हमारे धैर्य की परीक्षा का समय है।
महाराज पांडु समझ गए थे कि वन का जीवन इतना सुगम नहीं जितना वो सोच कर आए थे। वो भविष्य में आने वाली आपदाओं से निपटने के लिए दक्षता प्राप्त कर रहे थे। उन्हें ज्ञात हो गया था कि उन्हें यहाँ किस प्रकार की समस्याओं का सामना करना होगा।
Conte! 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 Conte!
गदाधर भीम के समक्ष कोई दुष्ट आ सकता नहीं। सहस्र गज बल बराबर बच के जा सकता नहीं। प्रलय सिंधु के सदृश महाबली एक क्षण हुंकार दे, छोड़ देगी अक्षधर की एक गदा तलवार दे।